हेलो दोस्तों, welcome to study universe Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज है 23 मई 2019 और यह हमारी 160वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको एमपी जीके और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएँ, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में कब विश्व एड्स वैक्सीन दिवस मनाया गया है? जिसका सही ऑप्शन है 18 मई। हाल ही में 18 मई को विश्व एड्स वैक्सीन दिवस मनाया गया है। दोस्तों, प्रतिवर्ष 18 मई को यह दिवस मनाया जाता है। इस दिवस का उद्देश्य एचआईवी संक्रमण और एड्स को रोकने के लिए वैक्सीन यानी टीके की आवश्यकता के बारे में जागरूकता फैलाना है। दोस्तों, इस दिवस के द्वारा उन अनुसंधानकर्ताओं, वैज्ञानिकों, सामुदायिक सदस्यों, स्वास्थ्य प्रोफेशनल्स और स्वयंसेवकों के प्रति कृतज्ञता व्यक्त की जाती है जो इस रोग को मिटाने के लिए निरंतर कार्य कर रहे हैं। तो इतना आपको विश्व एड्स वैक्सीन दिवस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारतीय स्पर्धा आयोग ने कौन सा वार्षिक दिवस मनाया है? तो इसका सही ऑप्शन है दसवां। हाल ही में भारतीय स्पर्धा आयोग ने दसवां अपना वार्षिक दिवस मनाया है। दोस्तों, भारतीय स्पर्धा आयोग ने 20 मई 2019 को अपना दसवां वार्षिक स्थापना दिवस मनाया है। यह आयोग की स्थापना 2003 में की गई थी, परंतु इसने पूर्ण रूप से 20 मई 2019 को अपना कार्य करना शुरू किया है। दोस्तों, भारतीय स्पर्धा आयोग का उद्देश्य प्रतिस्पर्धाओं को बुरे तरीके से प्रभावित करने वाले कारकों की रोकथाम, ग्राहकों के हितों और उनकी सुरक्षा और मुक्त व्यापार सुनिश्चित करने के लिए इसका उद्देश्य है। दोस्तों, यह किसी संवैधानिक संस्था को प्रतिस्पर्धा संबंधी मामले में अपनी राय भी प्रदान करता है। तो इतना आपको भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र द्वारा किसे डैग हैमरस्कोल्ड मेडल से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है जितेंद्र कुमार। हाल ही में जितेंद्र कुमार को डैग हैमरस्कोल्ड मेडल से सम्मानित किया गया है। दोस्तों, जितेंद्र कुमार को यह अवार्ड वीरता और बलिदान के लिए दिया गया है। आपको बता दें, भारतीय पुलिस अफसर जितेंद्र कुमार को कांगो में संयुक्त राष्ट्र मिशन के लिए तैनात किया गया था। इनका निधन इथोपियन एयरलाइन क्रैश में हो गया था।
तो इतना आपको जितेंद्र कुमार के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे जापान का राष्ट्रीय सम्मान Order of the Rising Sun से नवाजा गया है? तो इसका सही ऑप्शन है श्याम सरन। हाल ही में श्याम सरन को जापान के राष्ट्रीय सम्मान Order of the Rising Sun से नवाजा गया है। दोस्तों, यह जापान का दूसरा बड़ा राष्ट्रीय सम्मान है। श्याम सरन बहत्तर साल के हैं। दोस्तों, ये भारतीय पूर्व विदेश सचिव भी रह चुके हैं। यह सम्मान भारत और जापान के बीच रणनीतिक संबंधों को और राजनीतिक संबंधों को बेहतर बनाने के लिए और उनके बेहतर प्रयास करने के लिए यह सम्मान श्याम सरन को दिया गया है। दोस्तों, अब बात आई है जापान की, तो आपको मैप में जापान के बारे में बता दें। मैप में ये जगह जापान को दर्शाती है। दोस्तों, जापान की कैपिटल है टोक्यो, यानी जापान की राजधानी है टोक्यो, और जापान के प्राइम मिनिस्टर हैं शिंजो आबे। यहाँ की करेंसी है येन। तो इतना आपको जापान के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में उपग्रह R I S A T two B launch हुआ है, इसका क्या काम है? तो इसका सही ऑप्शन है यह पृथ्वी के साथ भारत की निगरानी करेगा। तो इसका सही ऑप्शन है पृथ्वी की निगरानी करना। R I S A T two B जो लॉन्च हुआ है इसरो के द्वारा, इसका काम है पृथ्वी की निगरानी करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश में हिंदू और सिखों को क्लाउड नदी में अस्थि विसर्जन करने की अनुमति प्राप्त हुई है? तो इसका सही ऑप्शन है स्कॉटलैंड। हाल ही में स्कॉटलैंड देश में हिंदू और सिखों को क्लाउड नदी में अस्थि विसर्जन करने की अनुमति यहाँ की सरकार द्वारा प्राप्त हुई है। दोस्तों, स्कॉटलैंड सरकार के अनुसार क्लाउड नदी के नेवार्क तट पर अस्थि विसर्जन कर सकते हैं। साथ ही इस जगह पर जरूरी सुविधाएँ भी उपलब्ध कराई जाएँगी। इससे पहले ब्रिटेन ने भी 2014 में अस्थि विसर्जन की अनुमति प्रदान की थी। दोस्तों, अब बात आई है स्कॉटलैंड की, तो आपको मैप में स्कॉटलैंड के बारे दोस्तों मैप में ये जगह स्कॉटलैंड को दर्शाती है। स्कॉटलैंड की करेंसी है एडिनबर्ग और स्कॉटलैंड की मोनार्च हैं एलिजाबेथ द्वितीय। स्कॉटलैंड के डिप्यूटी प्राइम मिनिस्टर हैं जॉन स्वीनी। दोस्तों, आपको बता दें स्कॉटलैंड की करेंसी है पाउंड स्टार्लिंग। तो इतना आपको स्कॉटलैंड के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में प्लेसमेंट डे 2019 का आयोजन किस शहर में किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है भोपाल। हाल ही में भोपाल में प्लेसमेंट डे 2019 का आयोजन किया गया है। इस कार्यक्रम को टेक्नोक्रेट्स टीआईटी द्वारा आयोजन कराया गया है। दोस्तों, इसमें मुख्य अतिथि के तौर पर हमारी मध्य प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल थी।
दोस्तों, अब बात आई है भोपाल की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट भोपाल के बारे में बता दें। दोस्तों, भोपाल को झीलों के शहर के नाम से भी जाना जाता है। Madhya Pradesh का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व भोपाल में ही स्थित है। दोस्तों, राष्ट्रीय विधि अकेडमी की स्थापना भोपाल में की गई है। ताजुल मस्जिद जो देश की सबसे बड़ी मस्जिद है, यह भोपाल में ही स्थित है। देश का दूसरा मास्टर कंट्रोल फैकल्टी यह भोपाल में ही स्थित है। दोस्तों, भारत भवन की स्थापना भी भोपाल में ही की गई है। विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र भोपाल में ही बनाया गया है। प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क भोपाल में ही स्थापित किया गया है। दोस्तों, 2 और 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को भोपाल में मिथाइल आइसोसाइनेट गैस का रिसाव हुआ था, जिसके कारण हजारों मौतें हो गई थी। तो दोस्तों, इतना आपको भोपाल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एमसीआई के अनुसार Madhya Pradesh में एमबीबीएस की सीटें बढ़कर कितनी की जाएँगी? तो इसका सही ऑप्शन है 2250। एमसीआई यानी मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के अनुसार Madhya Pradesh में एमबीबीएस की सीटें बढ़ाकर 2250 की जाएँगी। एमसीआई यानी मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया के अनुसार Madhya Pradesh में इस सत्र में तीन नए कॉलेज शुरू हुए हैं, शिवपुरी, छिंदवाड़ा और शहडोल। ये इन तीनों जिलों में एक एक कॉलेज खोला गया है एमबीबीएस के लिए। दोस्तों, इन कॉलेज में 85% सीटें Madhya Pradesh की और 15% सीटें ऑल इंडिया के कोटे से दूसरे राज्यों के छात्रों को प्रवेश दिया जाएगा। दोस्तों, अब बात आई है एमसीआई की, तो आपको इसके बारे में बता दें। एमसीआई का full form medical council of India होता है। इसकी स्थापना 1933 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और इसके हेड जय श्री बेन मेहता। तो इतना आपको एमसीआई के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस एयरपोर्ट के चौथे एरो ब्रिज को मंजूरी मिली है? तो इसका सही ऑप्शन है राजा भोज एयरपोर्ट। हाल ही में राजा भोज एयरपोर्ट में चौथे एरो ब्रिज को मंजूरी मिली है। दोस्तों, इससे यात्रियों को अब धूप और बारिश से राहत मिलेगी, साथ ही सीढ़ियों के चढ़ने उतरने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। दोस्तों, अभी हाल ही में तीसरे एरो ब्रिज का काम चल रहा है और चौथे एरो ब्रिज की घोषणा की जा चुकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाडेफ के माध्यम से किस जिले में खाद बनाया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है शहडोल। शहडोल जिले में नाडेफ के माध्यम से खाद बनाया जाएगा। दोस्तों, जिले में तालाब के कचरे, मलबे और घास को नाडेफ के माध्यम से खाद बनाया जाएगा। इस खाद का उपयोग पार्कों, रोड ड्राइवरों के बीच पौधों में किया जाएगा। दोस्तों, अब बात आई है शहडोल की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट शहडोल के बारे में बता दें।
दोस्तों, शहडोल का नाम दो शब्द सहस्त्र और डोल के सम्मिश्रण है, जिसका अर्थ होता है हजारों तालाब। खनिज संपदा से संबंध और कोयले से भरपूर भंडार है शहडोल में। दोस्तों, Madhya Pradesh का एकमात्र जिला है जहां यूरेनियम प्राप्त होता है। बिटेश्वर मंदिर, कलचुरी और अमरकंटक, जहां पर नर्मदा नदी का उद्गम स्थल है, यह शहडोल में ही स्थित है। अमलाई में ओरिएंट पेपर मिल है। सुहागपुर, जो Madhya Pradesh की सबसे बड़ी कोयला खदान है, यह शहडोल में ही स्थित है। दोस्तों, देवलौंद, जहां पर सोन नदी पर बाणसागर अंतर्राज्यीय परियोजना बनाई जा रही है, यह भी शहडोल जिले में ही स्थित है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, पनपथा और सोन नदी अभ्यारण्य, ये भी शहडोल जिले में ही स्थित हैं। तो इतना आपको शहडोल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, Madhya Pradesh की पहली महिला कौन है जिन्होंने हाल ही में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की है? जिसका सही ऑप्शन है भावना डेहरिया। हाल ही में भावना डेहरिया Madhya Pradesh की ऐसी पहली महिला बन चुकी हैं जिन्होंने माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की है। दोस्तों, भावना डेहरिया Madhya Pradesh के छिंदवाड़ा जिले की रहने वाली हैं और इन्होंने अपना मिशन 3 अप्रैल को शुरू किया था, जो हाल ही में 22 मई को समाप्त हुआ है। तो आपको याद रखना है, भावना डेहरिया सबसे कम उम्र में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने वाली Madhya Pradesh की पहली महिला हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में राष्ट्रीय सब जूनियर हॉकी बालिका वर्ग प्रतियोगिता का प्रशिक्षण किया जा रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है दमोह। हाल ही में दमोह में राष्ट्रीय सब जूनियर हॉकी बालिका वर्ग प्रतियोगिता का प्रशिक्षण किया जा रहा है। दोस्तों, आपको बता दें कुछ दमोह के इंपोर्टेंट फैक्ट के बारे में। तो सागर संभाग का एक जिला है दमोह। दमोह को पीतल नगरी के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, दमोह में महत्वपूर्ण पशु बाजार लगता है। दोस्तों, बांदकपुर में भगवान शिव का एक प्रसिद्ध मंदिर है जो दमोह जिले में ही है। कुंडलपुर में जैन तीर्थ स्थल है। जटाशंकर का प्रसिद्ध मंदिर भी दमोह जिले में ही है। निदान कुंड, रानी दुर्गावती अभ्यारण्य ये प्रमुख दार्शनिक स्थल हैं दमोह जिले में। दोस्तों, बातीगढ़ यह फारसी शैली से निर्मित एक किला है जो दमोह जिले में ही स्थित है। तो इतना आपको दमोह के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट दोस्तों, अब बात करते हैं प्रीवियस डे के क्वेश्चन की। तो कल का क्वेश्चन था, कहां पर आनंद उत्सव की शुरुआत हुई थी? तो इसका सही ऑप्शन था उज्जैन। उज्जैन में आनंद उत्सव की शुरुआत हुई थी। दोस्तों क्वेश्चन ऑफ द डे की बात करें तो आज का क्वेश्चन है, वर्तमान में madhya pradesh में कौन राज्य उप लोकायुक्त हैं? इसका क्वेश्चन आप कमेंट बॉक्स में दें, हम आपके क्वेश्चन का आएंगे। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आप हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और दोस्तों कम से कम एक पेड़ आप एक महीने में जरूर लगाइए, जिससे हमारे पर्यावरण को बहुत बहुत लाभ होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।